हाई आई आम अभी सेख विल्कम तो आवर यूटूब चानल अभी एडूकेशन तो आज हम लोग देखेंगे एक साई नाइने का क्यूचर नंबर टॉन्दीसिक्स देखें क्यूचर नंबर टॉन्दीसिक्स क्या हूँ टॉन्दीसिक्स नंबर का था इफ टू साइट्स आएड वह उन अगल्स ओफ वन ट्राइंगिल और एक वाल एडिमिस करने का था कि एक ट्राइंगल में ड्टॉ कर लेता हूं एत ट्राइंगल ए दोट्राइंगल है इसका नाम देजेतां ए बे ची इसका पाद डी ए इस ठीक इसका मतलब करा कि two sides and इसका दो sides a side a side equal और a side a side equal यानि कि का सकते a b equal d e और b c equal e f equal मिस करा कि two sides and angles of one triangle are equal इसमें करा कि one angle मिस and मतलब it means and angle क्याने करता था या angle और या angle equal होगा चीक है और equal two sides and and angles another triangle then that two triangles must be congruent तो इसका प्याने करता जो a b equal d e हो जागा और b c equal e f हो जागा तो हमें क्या पता है कि यह देखे तो inclinis यहां पर आ रहा क्या a s a r a देखे द्यान से यहां पर जो आ रहा क्या आ रहा a s a r a और a a तो अगर हमें पता कि a तो कोई rule नहीं पड़े मिस कोंग्रेंशी में कोई ऐसा rule हमें नहीं पड़ा कि जो as a s अगर including आएंगे बोलता कि a आ मिस इकोल है तो कर सकते थे कि यह आप असमें कॉंग्रेंट होता लेकिन एक्च्वाली तो a s a s को ऐसा रूल नहीं पड़े है देखे आपको पता होगा पार्च निया मिस इसका रूल पार्च रूल पता होगा ओ पार्च रूल है क्या कॉंग्रेंशी का five rules मैं देखा आता ह चाहिए ठीक है और तीसरा रूल क्या जानते थे कि a a s होना चाहिए ठीक है और चौथा रूल हम लोग क्या जानते थे यह आपको फोर्थ रूल क्या पता होगा फोर्थ रूल आपको पता होगा फोर्थ रूल आपको पता क्या है यहाँ पर angle side angle होना चाहिए ठीक है और फि ध्यायन से पार्च रूमें से जिसमें फॉल कर रहा तो और नहीं कर रहा सकते हैं यह आपका fp फॉसे दिया वार स्टीटमेंट फॉसे तिंग है यह आक का दिया वार स्टीटमेंट फॉसे आपस में को इंक्लुडिंग आएंगी अगर बोलता कि यह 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 और दो साइड होते हैं då एक्चुलिए हम बोल देती किये कॉंग्रेट है लेकिन ऐसे नहीं बोल सकते हैं है गाइज अगर वीडियो पसांद है तो don't forget to hit on a bell आइकन प्लिज लाइकन सब्सक्राइब थैंक यू